ठीक है उद्धव आवाज आ रही है?
जी।
ठीक है तो आज हम लोग जो है सोशियो पॉलिटिकल में दंड के सिद्धांत प्रिंसिपल ऑफ पनिशमेंट ठीक है?
जी सर।
तो नैतिक तो ये भी नीति शास्त्र से ही संबंधित है। देखो क्वेश्चन जो भी दिक्कत हो क्वेरी करते रहना ठीक ना?
ठीक है सर।
कोई इसमें नहीं आप पूछते रहना क्योंकि थोड़ा इसमें कंफ्यूजन कहीं हो सकता है क्योंकि तीन प्रकार के दंड हैं तो आगे पीछे में कहीं कंफ्यूजन होगा तो उसको आप क्लियर कर लेना पूछ लेना कोई प्रॉब्लम ऐसी नहीं।
अच्छा।
ठीक है ना?
ठीक है सर। ठीक है सर।
देखो दंड के सिद्धांत इथिक्स से ही संबंधित जैसे इथिक्स में हम आप पढ़ते थे जो है कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि मनुष्य का एक उद्देश्य होता है लक्ष्य होता है क्या लक्ष्य होता है? यही कि अभ्युदय की प्राप्ति। किसी भी मानव का प्रमुख लक्ष्य है अभ्युदय की प्राप्ति। अभ्युदय में होता है सांसारिक होता है पारमार्थिक होता है। ठीक है? पारमार्थिक निश्रेयस होता है सांसारिक अभ्युदय मतलब होता है कि अधिक से अधिक समाज में कैसे सुख को प्राप्त कर सके। उसी प्रकार समाज का भी एक सिस्टम होता है समाज का भी एक लक्ष्य होता है। समाज का लक्ष्य क्या होता है? हमें कि श्रेय जो श्रेय अधिक श्रेयस्कर की प्राप्ति कैसे हो सकती है? ठीक है ना? कि अधिक से महत्वपूर्ण क्या है? क्या इसका लक्ष्य है? समाज का जो है आदर्श क्या है? जिसको आदर्श कहते हैं। समाज की भी एक लक्ष्य होता है कि पूर्णता की प्राप्ति। मतलब ऐसे समाज की भी आदर्श होता है कि उसमें कोई भी प्रकार की कोई संभावना मतलब कि संभावना मतलब कि सब कुछ प्रेम से रहे आदर्श वो आदर्श रहे जो है। आदर्श जैसी कल्पना करिए राम राज्य की। तो राम राज्य की कल्पना क्या होती है? इसी कल्पना होती है ऐसे राज्य की कल्पना होती है जहाँ किसी को सुख दुख सबको समानता का अधिकार प्राप्त हो कोई दुखी न हो किसी को किसी प्रकार का कोई कष्ट न हो सबके अधिकार स्वतंत्र हो जो है। तो वैसे ही एक समाज की जो राज्य का होता है राज्य का भी एक दायित्व होता है कि अपने समाज में हम इसी प्रकार की व्यवस्था करें कि हमारी प्रजा को किसी प्रकार का कोई दिक्कत न हो जो है। ठीक ना?
जी जी।
जैसे गांधी का भी दर्शन क्या था? सर्वोदय था। उनका भी एक कल्पना था समाजवादियों का भी एक समाजवाद है। और किसका गांधी हो गए समाजवाद हो गया जो है मिल का उपयोगितावाद है अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम कल्याण जो है। तो दंड का प्रावधान आया इसीलिए है कि सामाजिक व्यवस्था बना रहे समाज में अव्यवस्था न फैले इसलिए व्यक्ति का एक दायित्व होता है समाज के प्रति वह क्या नैतिक दायित्व होता है। नैतिक दायित्व क्या होता है? नैतिक दायित्व का भी संबंध संकल्प स्वातंत्र से ही है। वह संकल्प स्वातंत्र जैसा इतिहास हम लोग पढ़े थे जिसपे नैतिक निर्णय दिया जा सकता है। कि मतलब कि व्यक्ति जो अपनी इच्छा से स्वतंत्र पूर्वक जो कार्य करता है वही संकल्प स्वातंत्र होता है। मतलब वह कार्य जो चाहता तो न करता, वह न करने के लिए स्वतंत्र था फिर भी उसने किया हुआ है। तो दंड का संबंध ऐसे ही कार्यों के प्रति जिसके जिन कार्यों के प्रति जो नैतिक निर्णय दिया सकता है वही दंड की श्रेणी में आते हैं। अगर व्यक्ति का संकल्प स्वतंत्र नहीं है, स्वतंत्र होकर वह कोई कार्य नहीं किया है, तो वह दंड का जो है उसे जो है प्रावधान उसके ऊपर दंड नहीं किया सकता है। दंड उसी को दिया सकता है जो स्वतंत्र पूर्वक करके अपनी इच्छा से किया हो जो।
ठीक है? इसीलिए देखो पशुओं को दंड देने की कोई बात नहीं होती, इसीलिए बालकों के दंड की कोई बात नहीं होती है, क्योंकि बालकों को चेतन ही नहीं, चेतना नहीं होती वो कर क्या रहे हैं, उनको नैतिकता का कोई बोध नहीं होता है। नैतिकता का बोध एक उम्र की तक ही होता है, ठीक है? इसीलिए देखो हमारे यहाँ संविधान में भी बनाया कि अठारह साल जो बालिग हों उन्हीं के दंड का व्यवस्था है। बाकी जो छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए व्यवस्था ये होती है कि उनके लिए सुधार गृह बनाए जाते हैं कि इनको वहां डाला जाए, इनका वहां सुधार किया जाए। क्लियर है ना?
जी। जी।
तो दंड का सीधा सीधा कंसेप्ट यह है कि नैतिक उत्तरदायित्व से है। अच्छे कार्यों के लिए यदि अच्छा पुरस्कार दिया मिलता है, भाई कोई अच्छा कार्य करता है तो उसको पुरस्कृत किया जाता है। तो नैतिकता यह कहती है कि यदि पुरस्कार है कि अगर बुरा कार्य करे तो बुरा पुरस्कार भी मिलना चाहिए। इसीलिए अरस्तु ने जो है दंड के सिद्धांत में उन्होंने कहा कि यह भी एक अपराध के जो दंड दिया जाता है यह भी एक पुरस्कार है, लेकिन यह पुरस्कार किस प्रकार का है? निषेधात्मक पुरस्कार। भाई आपको अच्छे फल की प्राप्ति जब होती है तो अच्छा पुरस्कार होता है। आप फर्स्ट क्लास पास होते हैं, कोई ट्रॉफी जीतते हैं, कोई अच्छा कार्य किए, कोई प्रशस्ति मिली आपको, पद्म पुरस्कार मिलता है, वीरता पुरस्कार मिलता है, परमवीर चक्र मिलता है, भारत रत्न मिलता है। क्यों मिलता है? क्योंकि आप समाज के प्रति अच्छे कार्य किए हैं, वही तो पुरस्कार होता है। तो प्रश्न ये उठता है, अरस्तु कहते हैं कि यदि आप बुरा कार्य करते हैं तो उसका भी पुरस्कार मिलना चाहिए। नैतिकता यही है, यही नैतिकता नीति शास्त्र यही कहती है कि व्यक्ति के किए गए कार्यों का फल अवश्य प्राप्त होना चाहिए, नहीं तो नैतिकता खत्म हो जाएगी। तो वह फल किस रूप में मिलता है? निषेधात्मक पुरस्कार के रूप में मिलता है, क्योंकि न्याय की दृष्टि में आवश्यक है कि अपराध या अनैतिक कार्य करने वाले को दंड मिलना ही चाहिए। ठीक है, क्लियर ना?
जी।
तो दंड क्या होता है? दंड वह है जो व्यक्ति जानबूझकर अनैतिक कार्य करता है। अनैतिक कार्य मतलब जो समाज द्वारा माने, समाज द्वारा कुछ नियम कानून होते हैं अथवा राज्य द्वारा जो कानून बनाए गए हैं उनके विपरीत यदि उनका उल्लंघन करता है तो वह दंड का भागी बनता है। क्लियर हो गया ना?
जी जी।
ठीक है ना यहाँ तक?
जी सर।
फिर क्या होता है, आप जो दार्शनिक हैं उन्होंने दंड के तीन प्रावधान किए हुए हैं। कौन कौन से हैं? एक तो है निरोधात्मक सिद्धांत, जिसको कहते हैं प्रतिरोध, ठीक है, इसी को कहते हैं निवर्तनकारी भी कहते हैं।
जी।
ठीक है, प्रतिरोध मतलब क्या होता है?
अच्छा।
रोकना, स्टॉप।
हम्म।
यह सिद्धांत क्या कहता है? निवर्तनकारी की अपराध को रोका जाए। तो अपराध को कैसे रोका जाए? दंड देके। दंड कैसे दिया जाए? यह कहता है दंड को मार्ग दर्शक के रूप में प्रस्तुत करता है कि लोगों के लिए यह एक मार्ग प्रस्तुत करे, साधन को दिखाता है कि व्यक्ति को दंड दिया जाए, समाज में भय व्याप्त होगा कि हम अपराध करेंगे या गलत कार्य करेंगे, अनैतिक कार्य करेंगे तो हमें उसके फलस्वरूप जो है कोई न कोई दंड प्राप्त होगा, समाज में भय व्याप्त होगा। जब समाज में भय व्याप्त होगा तो लोग अपराध नहीं करेंगे। जैसे मैकेंजी कहता है कि यह इसे युक्ति देता है, एक उदाहरण देकर समझाता है कि एक न्यायाधीश के शब्दों में कहता है कि किसी भेड़ चुराने वाले को उसे दंड दिया जाता है, तो कहता है कि तुम्हें इसलिए दंड नहीं दिया जा रहा है कि तुमने भेड़ चुराया है, अपितु इसलिए दंड दिया जा रहा है कि दूसरा कोई भेड़ चुराने का दुस्साहस न करे।
हम्म।
ठीक है, मतलब समाज में लोग ये भयक्रांत हो जाएं कि अगर हम चोरी करते हैं तो हमें भी ये दंड प्राप्त होगा। ठीक है ना।
जी।
तो सीधा सा कथन यह दंड सिद्धांत जो निरोधात्मक होता है, निवर्तनकारी कहो या इसको कहो प्रतिरोध कहो, यह क्या होता है, समाज में अपराध कैसे रोका जा जाए इसलिए दंड दिया जाता है व्यक्ति को इसमें। लेकिन समस्या इसकी आती है, आलोचना बहुत होती है। आलोचना ये होती है कि मनुष्य स्वयं में साध्य है, साधन नहीं। दंड इसलिए दिया जा रहा है कि साधन के रूप में यहाँ प्रयोग हो रहा है। साधन यही होता है ना, जिससे किसी लक्ष्य की प्राप्ति हो उसी को साधन कहते हैं।
हम्म।
ठीक है, तो यहाँ मनुष्य को दंड क्यों दे रहे हैं कि समाज में अपराध न हो। इसका मतलब क्या सीधा सीधा होता है कि मानव को यहाँ साधन बना दिया गया है, साधन बना के प्रस्तुत किया जा रहा है कि ये देखिए ऐसे ही आपको मिलेगा।
हम्म।
प्राचीन सभ्यता में यही तो होता था जो है कि बड़े चौराहे पे दंड क्यों मिलता था, इसलिए मिलता था कि लोग देखें समाज में। गाँव में क्या होता, जो गांव पंचायत पंचायत बैठती थी, यही वहां से सिस्टम था कि सबके सामने सामूहिक रूप से सजा मिले, लोग भयक्रांत हो जो है। ठीक है, तो इसकी मैकेंजी दार्शनिक है, वो कहता है, इसकी कट आलोचना करता है, कहता है कि इसमें क्या होता है, इस साधन जो बनाता है, इस मनुष्य को साधन बनाता है, कहता धीरे धीरे यदि चेतना के, जब मनुष्य में चेतना का विकास होता है, मतलब चेतना का लक्ष्य नैतिकता के विकास होता है, तो उसे जब सही और गलत का ज्ञान प्राप्त हो जाता है तो उसके सामने लगता है कि यह दंड उचित नहीं है, क्योंकि इस दंड में साधन बनाया जा रहा है और नैतिकता कहती है किसी को दंड इसलिए मिले कि दूसरा न करे, यह उचित नहीं है।
जी।
ठीक है ना। इसमें क्या हुआ, व्यक्ति को एक पदार्थ मान लिया गया, जबकि व्यक्ति कोई पदार्थ नहीं है, वो तो स्वयं में एक साध्य है। कांट भी यही कहते हैं ना, कांट क्या कहते हैं, मनुष्य साध्य है, उसे साधन नहीं बनाना चाहिए। ठीक है ना।
जी जी। जी
और यह क्या कहते हैं, दंड सिद्धांत क्या करता है, दूसरों को अपराध से रोकने के लिए दंड दिया जाता है। तो कहते हैं, इसलिए कांट इसकी आलोचना करते हैं, मैकेंजी भी आलोचना करते हैं। ठीक है ना, क्लियर।
ठीक है सर। तो सर ये थ्योरी देता कौन है?
दूसरा क्या होता
ये किसने दी है?
ये थ्योरी जो है, ये जो फिलॉसफी में दर्शन में थ्योरी है जो है, ये तीन दंड के सिद्धांत माने ही जाते हैं ही जो।
हाँ। अच्छा अच्छा, मतलब किसी का पर्टिकुलर ऐसा नाम नहीं है।
हाँ, किसी का पर्टिकुलर नहीं है, ये तीन सिद्धांत दंड के माने जाते हैं, कुछ कहीं प्रचलन है, कुछ कहीं प्रचलन है। अब उनके उसका नीतिशास्त्र क्या दृष्टिकोण है जो है उसकी व्याख्या कर रहा है।
अच्छा।
ये प्रचलित दंड है जो है, ठीक है ना।
ठीक है सर।
ये तीन प्रमुख सिद्धांत हैं ही। जैसे कोई सिद्धांत होता है, हिंसा सिद्धांत है, तो पर्टिकुलर इसके बारे में दार्शनिकों का क्या विचार है उस पर बात कर रहे हैं जो है लोग।
कि तीन प्रकार का है, कौन सा दंड सही है, किसकी क्या, भाई दर्शन में क्या अर्थ हो?
ओके।
दर्शन में यही तो है ना कि दृष्टिकोण, उनके दृष्टिकोण क्या है इस पे जो है, किसी का भी जो है।
हम्म।
तो ये अपने दृष्टिकोण से, मैकेंजी का दृष्टिकोण क्या है, देखिए जितने दार्शनिक थे, चाहे मैकेंजी हो, चाहे कांट हो, चाहे हेगल हो, चाहे ब्रिडले हो, एक स्वर में तो सभी मानते हैं कि दंड तो मिलना ही चाहिए, क्योंकि नैतिकता ही, नैतिकता की मांग ही है, न्याय की मांग ही यही है कि व्यक्ति के किए गए कर्मों का, कार्यों का फल तो मिलना ही चाहिए। यदि अच्छे कार्यों का फल अच्छा मिलता है तो बुरे कार्यों का बुरा फल मिलना ही चाहिए। अरस्तु ने तो इसीलिए कहा ना, अरस्तु ने दंड को भी कहा निषेधात्मक पुरस्कार, ये भी पुरस्कार ही तो है भैया।
हम्म।
अगर आप पद्मश्री ले सकते हो तो ये भी तो लो, दंड भी तो लो, ठीक है ना।
जी।
फिर होता है आलोचना, फिर क्या होता है, साधन आलोचना हो गया कि साधन नहीं बनाना चाहिए, इसकी आलोचना सब कर रहे हैं अब जो है। ये तो सामान्य से थ्योरी है कि निवर्तनकारी सिद्धांत कहते किसको है, कहते किसको है कि व्यक्ति को साधन बनाया जाता है, अपराध को रोकने के लिए व्यक्ति को दंड दिया जाता है कि एक मार्गदर्शक के रूप में कार्य करे जो है, दूसरा कोई ये देखेगा तो अपराध करने से डरेगा वो, ठीक है। समाज में शांति कायम करने के लिए दंड का प्रावधान। फिर लेकिन इसमें समस्याएं क्या क्या, दर्शन में तो है हर चीज का आलोचना है, शंकराचार्य तक की आलोचना हुई तो सामान्य सिद्धांत की आलोचना संभव कहाँ है, ठीक है। तो फिर इसकी आलोचना होती है, आलोचना में साधन बना दिया, पहला आलोचना साधन है कि व्यक्ति को साधन बना दिया जाता है और व्यक्ति स्वयं में साध्य है जो है, कहता नैतिक दृष्टि उचित नहीं है कि व्यक्ति जो स्वयं में साध्य है उसे किसी और को दंड देने, किसी मतलब समाज में अपराध रोकने के लिए दंड दिया जाए, यह ठीक नहीं। कोई पदार्थ नहीं है वह जो है, कोई वस्तु नहीं है वह जो है, वह चैतन्य पुरुष है, स्वतः साध्य है जो है वह, ठीक है ना। फिर दूसरा क्या होता है, सुधार।
हम्म।
दंड का एक लक्ष्य यह भी होता है कि अपराधी में सुधार हो जाए, व्यक्ति में सुधार हो जाए। दंड का एक सामान्य उपाय यही होता है कि व्यक्ति को दंडित कर दो। जैसे क्लास में कोई बच्चा नहीं पढ़ता तो आदमी अपराध करता है कि दंडित करिए, दूसरे दिन से सही हो जाएगा, अब सेंट्री लगा दीजिए, क्लास में खड़ा कर दीजिए। यहाँ उद्देश्य क्या है, यहाँ उद्देश्य यही होता है ना कि दोबारा यह जो है अपराध न करे, दूसरी गलती ये दोबारा यह न करे, ठीक है ना। यहाँ दंड का मतलब ये नहीं कोई अपराध है, मतलब कि जो नैतिक रूप से सही नहीं है, आप वो जो कानूनन रूप से सही नहीं है, उस क्रिया को जब आप जानबूझकर अनजाने में हो जाए तो कोई बात नहीं है, लेकिन जानबूझकर वह क्रिया जिससे आप चाहते तो आप न करते, उस क्रिया के लिए दंड है, ठीक है ना। तो कहता क्या है कि सुधार कैसे होगा, क्योंकि यह सुधार की उपेक्षा करता है, क्योंकि दूसरों को भयभीत करने के लिए दंड दिया जाता है।
ठीक है सर।
इसमें व्यक्ति के सुधार की कोई गुंजाइश नहीं, का कंसेप्ट ही यही है, हम दूसरे में भय प्राप्त करने के लिए दे रहे हैं। हमारे विचार में ही यह कंसेप्ट आइडिया में ही नहीं है कि हम व्यक्ति के सुधार के लिए दंड दे रहे हैं, ठीक है ना। भावना भाव ही नहीं इसका है, तो ये गलत, ठीक है।
हम्म।
फिर होता है कि भय करने के लिए है, इसमें क्या होता है, नैतिकता में कोई स्थान नहीं होता।
नैतिक दृष्टि आदमी नहीं कहता किसी को भयक्रांत करिए। नैतिकता यही कहती है, सबसे प्रेम से करिए, कोई भी कार्य हो उसे प्रेम से सुधारिए। तो कहता भय है, भय व्याप्त किया जाता है तो यह नैतिक दृष्टि से उचित नहीं है। फिर दंड का अनुपात, किसको किस मात्रा में दंड दिया जाए? भाई आपने कहा ना समाज में अपराध भय क्रांत के भय पैदा करने के लिए आप दंड दे रहे हैं, लेकिन किस अपराध का कितना दंड देंगे यह निश्चित कैसे होगा? ठीक है ना? कभी कभी जो है समाज में अधिक भय क्रांत करने के लिए आप ज़्यादा दंड दे देते हैं, अपराध से अधिक दंड मिल जाता है। ठीक है, क्लियर हो रहा ना?
हम्म, जी।
फिर क्या होता है, दूसरा क्या है, ये क्लियर हो गया निवर्तनकारी सिद्धांत ना।
जी सर।
अब दूसरा होता है सुधारात्मक सिद्धांत। सुधारात्मक सिद्धांत क्या है? नाम से क्लियर है कि यह अपराध दूसरों को अपराध से रोकने के लिए स्थान पर यह क्या करता है, व्यक्ति में सुधार करने के लिए दंड दिया जाता है। नाम ही से क्लियर है कि सुधार, ठीक ना। इसमें क्या होता है, देखो निरोधात्मक सिद्धांत में क्या था, व्यक्ति को साधन बनाया जाता था, और इस सुधारात्मक सिद्धांत में क्या है, व्यक्ति को साध्य मानकर दिया जाता है दंड, कि व्यक्ति में सुधार की गुंजाइश हो जो है। इसके विषय में देखो मैकेंजी का क्लियर है। मैकेंजी इसके बारे में कहते क्या है, इस सिद्धांत के अनुसार क्या है, दंड का लक्ष्य स्वयं अपराधी को शिक्षा देना है, उसे सुधारना है, ठीक है ना।
हम्म।
वर्तमान समय जो इसमें प्रचलित है, प्रचलित जो दंड व्यवस्था है, सबसे ज्यादा इसी सुधारात्मक सिद्धांत का प्रचलन में है इस समय जो है, ठीक है। वर्तमान समाज में, क्योंकि अब तो समाज विकसित समाज है, सभ्य समाज है, कोई आदिम समाज तो रह नहीं गया है। जैसे पूर्व काल में, प्राचीन काल में होता था, मोहम्मद तुगलक क्या करता था, इंसान को मार के उसके खाल में भूसा भर के जो है टंगवा देता था।
हम्म।
मोहम्मद तुगलक को पढ़ा कि नहीं पढ़ा है?
<laughs> नहीं सर, पढ़ा तो नहीं पर हाँ सुना है।
और उसकी हालत यह था कि वो अपने अपराधियों को दंड ऐसे देता था कि जिसको मारता था फिर उसको जो है खाल उतरवा के भूसा भर के बीच चौराहे पर लाद देता था, और उसके खाल को, उसके मांस को जो है पका के उसके घर वालों को खिलाने के लिए भेज देता था वह।
हम्म।
लेकिन आज की डेट में सब समाज में ये संभव, आज की डेट में तो आप किसी को एक हाथ मार दो तो मानवाधिकार खड़ा हो जाता है जो है, क्योंकि सभ्य समाज में मारना ठीक नहीं माना जाता है, ठीक है ना।
हम्म।
अब इसकी विशेषताएँ क्या है? इसमें विशेषता इसलिए फायदेमंद है, यह अपराधी को जो है सुधारने का मौका देता है, ठीक है ना, कि वो दोबारा उचित, दोबारा जो है अपराध न करे।
हम्म।
दूसरी चीज क्या है, सुधारात्मक सिद्धांत जो है मृत्युदंड का विरोध करता है। जो सबसे एक पॉपुलर आता है कि रेयरेस्ट, जैसे तमाम हाई कोर्ट ने भी आदेश किया है कि रेयरेस्ट रेयर केसों में जो है मृत्युदंड का प्रावधान है, ठीक है ना, कि मृत्युदंड दिया जाए।
हम्म।
यह क्या कहता है, जो सुधारात्मक सिद्धांत करता है, यह मृत्युदंड का विरोध करता है। विरोध करना इसलिए करता है, कहता है कि अगर व्यक्ति को ही मृत्यु प्राप्त हो गई, ठीक है, किसी को सजा दिया है, किसी ने अपराध किया है, अब आप उसकी मृत्यु हो जाती है, उसको आप फांसी सजा दे दिया जाता है, तो फिर आप इसमें सुधारने की गुंजाइश जो एक होता है, जो एक सामान्य सिद्धांत है, उसमें सुधार कैसे हो जाए, तो उसमें सुधार की गुंजाइश समाप्त हो जाती है, क्योंकि व्यक्ति का अस्तित्व ही समाप्त हो गया जो है, ठीक है ना।
जी।
तो ये समाप्त हो जाता है। अब इसके समर्थन कौन कौन है? इसके समर्थन में एक आता है अपराध मानव विज्ञान। ठीक है? यह क्या कहता है? अपराध मानव विज्ञान ये कहता है कि कभी कभी व्यक्ति अपराध करता है, लेकिन अपराध वो जानबूझकर नहीं करता है। मानसिक बीमारी मानता मानव विज्ञान मतलब मानसिक बीमारी मानता है कि कहते हैं कि व्यक्ति की एक बीमारी होती है, वह कभी कभी अपराध उन्माद में करता है, चोरी करता है, उन्माद में करता, करने के लिए कर लेता है, वास्तव में उसे एहसास ही नहीं होता कि वह कर क्या रहा। ठीक है ना? तो यह कहता है, दंड सिद्धांत कहता है इस दंड सिद्धांत में तो उसमें सुधारने की गुंजाइश हुई परिस्थितियों का आकलन किया जा सकता है कि ये दंड किस भावावेश में किया है, ये गलत परिवेश में किया है, वो मानिए कि अपराध उसको मानो विकृति खराब है तो उसको सुधार किया जाए, उसको डॉक्टर का परीक्षण कराया जाए, उसको पागल खाने में रखा जाए, सुधार गृह में रखा जाए, ठीक है ना?
हम्म।
और वहाँ के निवर्तनकारी सिद्धांत में क्या था? वहाँ तो ये तो पीछे तो लॉजिक थी ही नहीं कि व्यक्ति किस अपराध, वहाँ तो सीधे दंड दो भैया, दूसरा कोई न करे, इसे तत्काल इसको दंड दे दिया जाए, ठीक है ना? क्लियर?
ठीक है सर। जी।
फिर क्या होता है? एक होता है अपराध समाज विज्ञान। अपराध समाज विज्ञान क्या करता है? सबसे देखो, सबसे इंपॉर्टेंट यही समर्थक है। अपराध समाज विज्ञान करता है कि व्यक्ति कोई जन्मजात अपराधी नहीं होता है, ठीक है ना? समाज की परिस्थितियाँ ऐसी कभी कभी पैदा हो जाती हैं कि व्यक्ति अपराध करने के लिए बाध्य हो जाता है। क्लियर हो रहा है? जैसे भ्रष्टाचार व्याप्त है, आप कहीं कोई कार्य करने जा रहे हैं, आपसे घुसखोरी मांगी जा रही है, आपके पास पैसा नहीं है, आप मानसिक तनाव में आते हैं और कोई न कोई अपराध करने के लिए विवश हो जाते हैं, ठीक है? बेरोजगारी फैली हुई है, बीमारी से बीमारी है जो है, आपके पास पैसे का कोई साधन नहीं है पैसे प्राप्त करने के लिए जो है, तो आप चोरी करने का सहारा, भाई ठीक बीमारी है तो आप ठीक होने का प्रयास करेंगे करेंगे। आपके घर में चार लोग हैं तो आप क्या करते हैं, जब कोई भी साधन आपको प्राप्त, सही साधन से पैसा प्राप्त नहीं हो सकता है, कोई आपका नहीं सुन रहा है, तो आप चाहिए या न चाहते हुए भी आपको गलत कार्यों का सहारा लेना पड़ता है, ठीक है ना, जिसमें मनुष्य की व्यवस्था होती है, बाध्यता होती है जो है, ठीक है ना, वह दंड का पात्र बन जाता है।
हम्म।
लेकिन ऐसे व्यक्तियों को कहता क्या कि आप दंड देने के पहले सहानुभूति पूर्वक विचार करना चाहिए कि उनकी सिचुएशन क्या थी, ठीक है, क्लियर हो रहा नहीं हो रहा?
हम्म। जी।
समाज विज्ञान मतलब अपराध समाज विज्ञान जो होता है, समा, भाई सामाजिक परिस्थितियाँ भी होती हैं कि व्यक्ति किस भावावेश में कर रहा है, अनैतिक कार्य कर रहा है, क्योंकि भाई व्यक्ति है, समाज में सरवाइव करना है, कभी किसी समाज में कोई सुनता नहीं, आप किसी से दस बार कहिए मेरा काम कर दो भाई, मेरा काम कर, उसको करने की ड्यूटी है, वह नहीं करता है, तो आप विवश होके मार देंगे या पीट देंगे, अपराध तो आप कर गए, लेकिन क्या जानबूझ के जानबूझ के नहीं किया, आपकी व्यवस्था है, समाज की ऐसी व्यवस्था है जो है, ठीक है, जिससे आज की डेट में खूब हो रहा है ये आदमी कहीं लाइन में लगा रहता है, सामने वाला सुनता नहीं है, तो पता चला कि टिकट खिड़की पे खड़ा, टिकट जो बांट नहीं रहा उसको मार दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
सुनाई पड़ता है कि नहीं सुनाई पड़ता?
हाँ सर, देखते ही रहते।
राशन कार्ड में, हाँ?
होता ही है ये बहुत।
राशन कार्ड में लोग लाइन लगाए हुए हैं, दस लोग पतला पहुँचते पहुँचते जब उनका नंबर आ रहा तो कह देता है राशन बांटने वाला कि टाइम खत्म हो गया या राशन बट गया। तो आदमी क्या करता है, चिड़चिड़ापन आ जाता है।
हम्म।
सुबह से शाम तक लाइन लगा हुआ है, ज़रूरत पड़ने पे भ्रष्टाचार की वजह से सामान तो सबके लिए आया है। अब उसने कह दिया समाप्त समाप्त हो गया। तो ये अपराध समाज विज्ञान यही कहता है कि व्यक्ति की मनोभाव क्या है, उसकी मनोभावों का बाकी दंड में जो है अध्ययन नहीं किया, दिया, किया जाता है। इस दंड के प्रावधान सुधारात्मक सिद्धांत में क्या होता है, उसकी मनोभावनाओं का अध्ययन किया जाता है कि व्यक्ति ने किन परिस्थितियों में, किस भावावेश में, क्या समय था, किस प्रक्रिया दंड के दंड उसने अपराध किया है। ठीक है ना?
हम्म।
क्लियर
जी।
फिर क्या होता है, एक मनोविज्ञान भी होता है। मनोविज्ञान क्या कहता है, सुधारवादी सिद्धांत का समर्थन करता है। इसकी थ्योरी यह है कि कोई भी मनुष्य अपराध अपनी इच्छा से सोच विचार कर नहीं करता। कभी कभी होता क्या है, उसकी दबी हुई इच्छाएँ, विकल यौन प्रवृत्तियाँ या मनोग्रंथियाँ ऐसी हो जाती हैं जो क्षणिक रूप से अपने आप बलवती हो जाती हैं, आपसे कोई कोई अपराध कर देती, करवा देती हैं। ठीक ना?
हम्म।
जब तक ज्ञान आपको होता है तब तक अपराध हो चुका रहता है। क्लियर हो रहा नहीं?
जी सर।
मतलब आप ये नहीं है कि आप उसको जानबूझ कर रहे हैं या हैबिचुअल आप हैं जो उसको जो है, तो कहता कि इसमें मनोविज्ञान क्या कहता है कि इसलिए इस अपराध का समर्थन करता है कि इसमें चलो सुधारात्मक सिद्धांत में एक सुधार की गुंजाइश बनी हुई है जो है व्यक्ति में जो है। ठीक है ना?
हम्म।
नहीं तो सामान्यतः क्या होता है कि दूसरे अपराधों में होता है कि आप उनको दंड दे दीजिए, कभी कभी दंड से आदमी और बड़ा कांड घटना हो जाती है। और समाज में ऐसे भी उदाहरण प्राप्त हैं कि अगर उनको दंड माफ कर दिया गया है तो उनमें सुधार हुआ है जो। ऐसे उदाहरण प्रस्तुत है ना, बहुत लोग ऐसे हैं जो।
हम्म।
ठीक है,
हम्म।
अब आइए इसकी आलोचना। आलोचना तो होती ही होती है। सुधारात्मक सिद्धांत के जो फेबर के लोग थे, उसने अपराध समाज विज्ञान, अपराध मनोविज्ञान, सिर्फ मनोविज्ञान, इस सबने समर्थन किया कि इसके क्या क्या फायदे हैं। ठीक है, अब इसकी आलोचना भी होती है। आलोचना शुरू करिए माने अपराध मानव विज्ञान। अपराध करता मानव विज्ञान नहीं कहता ना कि एक बीमारी मान लेते हैं कि बीमारी है और बीमार व्यक्ति को आप कहते हैं सुधार गृह या पागल खाना में भेज दिया जाए, ठीक है, और उनको कोई उत्तरदायित्व देकर सुधारने का प्रयास किया जाता है, जबकि समाज में यह सर्वमान्य तथ्य नहीं है, सभी के साथ ऐसा नहीं होता है। ठीक है ना?
हम्म।
कभी कभी तो सुधार से हृदय में परिवर्तन मिल जाता है किसी किसी में, लेकिन ये रेयर ही घटनाएँ होती हैं। क्लियर हो रहा है?
हम्म।
मानसिक रोग आलोचना करने वाला कहता है ये तो फेबर वाले ये सब कह रहे हैं ना, सुधार गृह में भेज दीजिए, पागल खाने में भेज दीजिए, आप माफ कर दोगे तो उनका हृदय परिवर्तन हो जाएगा, ये तो एक लॉजिक देने वाला। लेकिन जो विरोधी मानते हैं, विरोध कहते क्या है कि इससे अपराध रुकता नहीं है, एक ही लॉजिक सब जगह काम नहीं करती है। मानसिक रोग और अपराध में अंतर होता है, ठीक है भाई। ये मानते हैं कि अपराध मानव विज्ञान नहीं कहता है कि एक मानसिक बीमारी है, तो ये कहता है ये आपत्तिजनक है। मानसिक रोगी में और सामान्य व्यक्ति के अपराध में अंतर होता है। रोगी का व्यक्तित्व सामान्य अपराधी से भिन्न होता है, ठीक ना। उसका संकल्प दृढ़ होता है। जब वो बैंक की चोरी करने, कहीं चोरी करने जाता है तो सोच के जाता है मुझे करना ही करना है, और उसकी पूरी प्री प्लानिंग बना के करता हुआ है, ठीक है ना। और उसका अपने ऊपर पूरा नियंत्रण रहता है।
हम्म।
रोगी का तो नियंत्रण अपने ऊपर नहीं रहता, लेकिन सामान्य व्यक्ति का पूरी तरह नियंत्रण होता है, पूरी वेल प्लानिंग करके चलता है कि हम कैसे हमें इस कार्य में सफलता प्राप्त हो जाएगी। जैसे व्यक्ति कोई अच्छा कार्य करने के लिए पूरा प्रेरणा या पूरा होमवर्क करके चलता है, वैसे अपराध करने वाला भी पूरा होमवर्क करके करते हैं। तो इनको उस श्रेणी में कैसे लिया जा सकता है कि ये अपराधी जो है मनोविकार है, इनकी बीमारी है जो है, तो बीमारी केस तो साधारणतः कम होती है जो, ठीक है ना।
हम्म।
वह चाहता तो अपनी संकल्प क्रिया के द्वारा, भाई संकल्प शक्ति के मध्य अपराध में नैतिकता में सबसे अधिक रोल है संकल्प स्वातंत्र का, कि वह अपराध जो जानबूझ के कर रहा है, जो पूरा प्री प्लानिंग से करता है, कहता है कि व्यक्ति में संकल्प स्वातंत्र दिया, विरोध अपराध मतलब विरोधी कर रहे हैं, आलोचना करने वाला कह रहा है कि अपने संकल्प स्वातंत्र से वह चाहता तो अपने मनोवृत्तियों को इस पे कंट्रोल कर सकता था और वह अपराध न करता और वह अनैतिक कार्य से बच जाता, ठीक है ना, और दंड का भागी नहीं बनता। लेकिन ऐसा वह करता नहीं। सामान्य व्यक्ति जो है यह कार्य नहीं करता, वह जानबूझकर करता, ठीक है ना, क्लियर हो रहा?
जी। हम्म।
और दूसरी तरह निर्धनता वो असमानता ही मात्र एक कारण नहीं होता। जैसे ना अपराध समाज विज्ञान एक लॉजिक देता था ना कि निर्धनता होती है, व्यक्ति गरीब है, उसका पैसे नहीं है, तो पैसे की व्यवस्था के लिए अपराध कर देता है। असमानता होता है, ऊंच नीच की होता है, कि ऊंच नीच के कारण व्यक्ति अपने आप को ग्लानि महसूस करता है, ऊपर वाले के खिलाफ विरोध द्रोह कर देता है, ठीक है ना। तो कहता आर्थिक असमानता निर्धनता से अपराध बढ़ते हैं, लेकिन कुछ अपराध ऐसे होते हैं जो अधिक धन कमाने की इच्छा से किए जाते हैं।
हम्म।
जैसे एक व्यापारी होता है, वह मिलावट करता है, तो मिलावट इसलिए नहीं करता कि उसको गरीबी है, वह किस लिए करता है, उसे है अधिक से अधिक पैसे की प्राप्ति हमें कैसे हो जाए, ठीक है ना। कालाबाजारी होती है, सौ रुपए का सामान पांच सौ में भी तो कालाबाजारी है, तो इसमें गरीबी का तो कोई उदाहरण है नहीं। बड़े बड़े लोग भ्रष्टाचार करते हैं जो है, जहाँ की उनके पास पैसा, क्योंकि वो अधिक पैसे बनाने के प्रयास करते हैं, गरीब लोगों को ठग लेते हैं जो है, पैसों की कमी तो है नहीं। तो मात्र जो अपराध समाज विज्ञान ये कहता है कि आर्थिक समाज, आर्थिक समाज असमानता, सामाजिक भेदभाव, ये सब अपराध के कारण होते हैं, कहता नहीं।
हम्म।
पर्टिकुलर कुछ रेयर केसेज में होते हैं, रेयर केसेज को सामान्य उदाहरण नहीं बनाया जा सकता है, ठीक है ना।
जी।
जी।
फिर होता है एक क्षमा। क्षमा में भी आता था कि व्यक्ति यही करता था ना सुधारात्मक सिद्धांत कि क्षमा कर दिया जाए। क्षमा करने से व्यक्ति का हृदय परिवर्तन हो जाएगा, उसे अपने कार्यों की ग्लानि होगी, गलत कार्यों को जो किया उसका ग्लानि होगी, तो फिर दोबारा इस प्रकार का कार्य नहीं करेगा। कहता नहीं, ये सामान्य नहीं होता। जो अपराधी होते हैं वह क्या करते हैं, आप उनको क्षमा कर दीजिए, अगली बार और मजबूत होकर अपराध करने आते हैं। कहते हैं मैं तो बच गया, तो अपने दिमाग से बच गया, अपने चालाकी से बच गया। वो यह नहीं सोचते कि आपने उनको क्षमा कर दिया है, वो उसमें भी अपनी कलाकारी सोचता है। होता है ना
हम्म।
कि मैं अपने इंटेलिजेंसी से बच गया, मैं अपने दिमाग से बच गया जो है। तो क्षमा करना कहता है विकल्प नहीं है, ठीक है ना, उनकी आदत बन जाती है वह। अब जिसकी आदत बन जाए उसमें सुधार तभी हो सकता है जब उसको दंड प्राप्त हो। जब तक भय न किया जाए तब तक उसे दंड नहीं मिल सकता जो है, ठीक है।
ठीक है सर।
भय बिना कुछ नहीं होता है। यही हुआ था जब लक्ष्मण जी ने समुद्र को प्रार्थना करते रहे, समुद्र ये रास्ता दे दो, रास्ता दे दो, समुद्र रास्ता नहीं दे रहा था।
हम्म हम्म।
लक्ष्मण जी को बात समझ नहीं आ रही थी। लक्ष्मण जी ने कहा भैया इससे कुछ नहीं होना है, आप बाण निकालो, मारो इनको, खत्म अपने आप सब कुछ सही हो जाएगा। कहा ना भय बिना प्रीति नहीं होती, जब तक डर न हो तब तक कुछ नहीं होता है।
हम्म।
डर बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट होता है। सामाजिक व्यवस्था कायम करनी है तो दंड जरूरत है ही। अब भगवान राम ने एक धनु तीर निकाला और समुद्र बेचारे प्रकट हो गए हर हर करके जो है। तीन दिन वो बेचारे विनती करते रह गए, कुछ नहीं असर हुआ जो है। तो चाहे जो हुआ तो भय के कारण ही ना, अगर तीर नहीं निकलता, डर नहीं आता तो रास्ता कहाँ मिलता।
हम्म।
तो वही हालत अपराध में है। अगर अपराधियों को मनोबल अगर दंड प्राप्त नहीं होगा तो उनका मनोबल बढ़ा रहता है, दंड प्राप्त होता है तो मनोबल डाउन होता है। जब मनोबल डाउन होता है तो करने से डरते हैं, अपराध करने से डरते हैं। ये सच्चाई है। यह सुधारात्मक सिद्धांत चाहे इतना कह दे जो है, लेकिन दंड जो है बिना दिए कुछ सुधार समाज नहीं हो सकता। रेयर केसों में ये होता है, जो कभी कभार अचानक शुरुआती दौर में कोई अपराध कर जाए उसके ऊपर तो लागू होता है, लेकिन जो नियमित रूप से अपराधी बन गए होते, जिनका पेशा ही यही हो गया है, दाऊद इब्राहिम को कोई थोड़ी सुधार सकता है, जो कोई सुधार सकता, कोई नहीं सुधार सकता। जो सुधारने जाए वो खुद ही मार खा के चला मार के चला आएगा।
जी।
आतंकवादियों को सुधार सकता, कोई नहीं सुधार सकता। जम्मू कश्मीर की समस्या कहाँ सुधर रही मानो, अगर उनको एक साथ खड़े करके मार दिया जाए तो शायद साल सब सुधर जाए जो है वो। फैक्ट है कि नहीं है?
जी।
क्लियर हो रहा है ना?
जी सर।
अब आता है, हाँ
जी सर।
अब आता है प्रतिकारात्मक सिद्धांत आता है। यह क्या है? अपराधी को उसके द्वारा किए गए अनैतिक कार्यों का फल प्रदान करना। प्रतिकार कर सीधे सीधे होता बदला लेना। टीट फॉर टैट, आँख के लिए आँख, दांत के लिए दांत। मतलब व्यक्ति को दंड जिस जिस प्रकार का उसने अपराध किया है, उसको दंड भी उसी प्रकार का मिलना चाहिए। ठीक है ना? अगर किसी ने किसी का हाथ काट लिया है तो उसका भी हाथ काट लेना चाहिए।
हम्म।
किसी ने किसी की हत्या कर दिया है तो यह दंड सिद्धांत कहता है कि उसकी भी हत्या कर देनी चाहिए। ठीक है ना?
हम्म।
मृत्युदंड का जो है यह सिद्धांत समर्थक करता है। बदला लेने नाम से ही क्लियर हो रहा है। ठीक ना?
हम्म।
और देखो, इसके समर्थक सब हैं। मैकेंजी, अरस्तु, कांट, हेगल, ब्रेडले, ये सब इस दंड के सिद्धांत के समर्थक हैं। ठीक ना? क्योंकि दंड का उद्देश्य क्या होता है?
हम्म।
दंड का उद्देश्य यह है समाज और राज्य की में सुव्यवस्था कायम करना। यदि अपराधी को दंड नहीं मिलेगा तो समाज और राज्य में जो है अव्यवस्था फैल जाएगी, अराजकता के इसमें के लिए बढ़ जाएगा। तो नैतिक दृष्टि से न्याय की यह मांग है कि अपराधी को जो है उसके किए गए कार्यों का उसी अनुपात में दंड मिलना ही चाहिए। ठीक है ना?
हम्म।
क्योंकि यह सिद्धांत जो है नैतिक नियम के गौरव और प्रभुता की रक्षा करता है। कि अपराधी को दंड नहीं दिया जाएगा तो नैतिक नियमों की रक्षा नहीं हो पाएगी। नैतिक नियम, सामाजिक नियम जो भी हैं, इनकी रक्षा करनी है तो दंड तो देना ही पड़ेगा। ठीक ना?
हम्म।
क्लियर हो रहा है ना?
जी सर।
अब यह मृत्युदंड पे आता है कि किसी व्यक्ति को हत्या कर, उसकी हत्या कर देनी चाहिए, मृत्युदंड का समर्थक करता है। कुछ लोग इसकी आलोचना भी करते हैं। आलोचना इसलिए करते हैं कि अगर मृत्युदंड दे दिएगा तो सुधार किसमें हो जाएगी। दूसरी चीज़ होती है कि लोग कहते हैं कि गलती की गुंजाइश तो सबसे होती है, ऐसा तो नहीं है कि गलती किसी से नहीं हो सकती है। न्याय न्यायाधीश से भी गलती होने की संभावना होती, गलती वह कर जाए जो है, ठीक है ना? तो फिर अगर गलती को सुधारा कैसे जाएगा? सामान्यतः अगर गलती को सुधारने, क्योंकि सुधारना कहाँ जाएगा, ठीक ना? तो इसी में एक और प्रकार आता है, वह पूरा प्रकार क्या है कि मृदुल प्रतिकार दंड।
हम्म।
मृदुल तो समझ रहे हो प्रतिकार कि
मृदुल मतलब थोड़ा सा हल्का हो जाए, मतलब वीक हो जाए।
हाँ, हल्का ये हो जाए कि उसकी परिस्थितियों पर भी विचार कर लिया जाए, किस परिस्थिति में किया। भाई सामान्य से व्यक्ति कोई जा रहा है और कोई एक व्यभिचारी व्यक्ति किसी स्त्री के साथ गलत कार्य कर रहा है, तो उस परिस्थिति में हम ये तो नहीं देखेंगे ना कि नियम क्या है, समाज में हत्या करने के लिए करता, मारने के लिए करता, क्या नहीं करता है। हम तत्काल डिसीज़न लेते हैं, तत्काल उसको मार देते हैं।
ये तो करते हैं, सामान्य सी धारणा यही है, ठीक है ना?
हम्म।
तो यह कहता मृदुल जो दंड सिद्धांत कहता है कि अपराधी करते, अपराध करते समय उसकी सिचुएशन का ध्यान रखना ज़रूरी है कि किस परिस्थिति में, किस सिचुएशन में वैसा कार्य किया हुआ। ठीक है ना?
हम्म।
उसकी व्यवस्था क्या है? फिर उत्तेजना की भाई उत्तेजना तो हो जाती है, मैंने परिवार पर आपका अटैक कोई कर दिया जो है तो आप उस समय आपकी उत्तेजना तो यही होती तत्काल रक्षा करना अपने परिवार की। उस समय आपको और कुछ नहीं दिखाई देता जो है। आप किसी एक व्यवस्था है, एक ही उद्देश्य मात्र दिखाई पड़ता है कि किसी प्रकार हम अपने परिवार की रक्षा कर जाएँ जो है। यही उद्देश्य है ना इस उसमें तो परिस्थितियों पे निर्णय, परिस्थितियों को देख के सिचुएशन की इंपॉर्टेंस जैसे नैतिक, नैतिकता तो सिचुएशन पे निर्भर करती ही करती है।
जी।
नैतिक निर्णय में भी मुद्दा यही आता था ना कि सिचुएशन की इंपॉर्टेंस सिचुएशन कहाँ करता है, हत्या करना गलत है, लेकिन जब किसी चोर बदमाश को सैनिक जो है बॉर्डर पे रोज हत्या करते हैं तो तो अपराध की श्रेणी में नहीं आता है। क्योंकि सिचुएशन यह है कि देश की रक्षा कर रहे हैं, कानून कर रहे हैं।
हम्म।
तो नैतिक दृष्टि से भी ये होता है कि व्यक्ति के सिचुएशन पे विचार करना चाहिए कि किस परिस्थितियों में, किस भावावेश में क्या मनोवृत्ति थी, क्या के आधार पर उसने अपराध किया है। ठीक है ना?
हम्म।
क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा?
हो रहा है सर।
जहाँ कोई कंफ्यूजन हो, बता दी क्योंकि तीनों क्लियर हो रहे हैं। ठीक है?
ठीक है सर।
तो वही कहता है कि अपराधी को दंड तो मिलना चाहिए, सिचुएशन के देख के उसके दंड को हल्का किया सकता मतलब कम किया जा सकता है। ठीक है ना?
हम्म।
दंड देते समय घटना की परिस्थितियों पर विचार करना चाहिए। ठीक ना? अब होता है इसकी आलोचना तो मैं कहा ना, आलोचना तो सबकी है, इसकी भी आलोचना है कि प्रतिशोध की भावना की सबसे आती है कि सबसे बड़ा आरोप यही लगता है या सिद्धांत कहता है कि बदला लेने का सिद्धांत है, प्रतिशोध लेने के लिए सिद्धांत जो है दंड दिया जाए जो है, ठीक ना?
हम्म।
तो कहता है यह उचित नहीं है, ठीक ना?
हम्म।
बदला लेने के से आधार पर यदि दंड देते हैं तो धर्म और नैतिक दृष्टि से उचित नहीं माना जा सकता है। न्याय कहता है कि बदला लेने की दृष्टि से दंड नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है ना? तो बदला लेने शब्द से इनको प्रॉब्लम, सीधा से कहें तो इनको बदला लेने शब्द से खटकता है। नीति शास्त्र में बदला लेना शब्द खराब लगता है, बदला ले रहे हो आप जो, दंड तो है, ठीक है ना?
हम्म।
तो कहते हैं उचित नहीं पता है। प्राचीन समाज में क्या था, कहते थे प्राचीन समय में स्थिति थी कि आदिम स्थिति था, वहां किसी को कोई नैतिकता का बोध नहीं था, कोई नैतिक नियम नहीं था, कोई राज्य नहीं था वहां। आदम समय में तो कोई राज्य था नहीं। राज्य की अनुसारता तब आई जब धीरे धीरे मानव के चेतना का विकास हुआ, जब उसे अच्छा बुरा का ज्ञान हुआ, तब उसे राज्य कंसेप्ट आना कि एक ऐसा राज्य होना चाहिए जिसमें हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति हो, हमारी रक्षा करे जो है। राज्य कंसेप्ट ऐसे तो आया राज्य जो है कंसेप्ट जो है कि व्यक्ति जब अपनी सुरक्षा की भावना आई कि हमें सुरक्षा कैसे हो जाए जो की जाए जो है, फिर आया कि ऐसे व्यक्ति का, ऐसे व्यक्ति, ऐसे राज्य की कल्पना आई कि जो हमारी रक्षा करने के लिए आगे आवे जो है, जो सामाजिक नियम बनाए जो है, जिनका नियम पालन के लिए समाज को बाध्य करे जो है, बाध्य कैसे होगा कि उसके लिए दंड का प्रावधान आए जो है, एक नियम कानून लिखा गया जो है, तभी तो राज के सिद्धांत आया था, राज राज कल्पना की गई थी।
हम्म। हम्म।
क्या?
जी।
क्यों?
जी सर।
दूसरी चीज़ लोग कहते हैं कि न्यायालय द्वारा दंडित अपराधी जो है बदला लेने के कहता क्या है कि जैसे न्यायाधीश है तो न्यायाधीश तो तर्कों के आधार पर दंड देता है। मैकेंजी कहता है कि उसकी आलोचना और ठीक नहीं आलोचना। न्यायाधीश कोई बदला लेने की उसकी कोई पूर्व पूर्वाग्रसित नहीं होता कि ये अपराधी आया, इसको हमें मृत्युदंड देना ही देना। नहीं, वह तथ्यों के आधार पर दंड देता है कि जो फैक्ट इसके पक्ष में होते हैं, उसी के निष्कर्षों पे वह दंड देता है। ठीक है ना?
हम्म।
फिर एक आलोचना होती है कि अपराध किस मात्रा में दंड किसको मिले। ये तो देखो तीनों में आलोचना होती है इसकी कि अपराध की मात्रा कैसे डिसाइड हो कि जिसने अपराध किया उसी मात्रा में दंड मिले, ये सिचुएशन तो सब में प्रॉब्लम आती है। कभी कभी किसी में भी दंड ज़्यादा हो जाता है कभी कभी दंड कम हो जाता है। क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है?
हम्म।
कोई तराजू तो है नहीं कि एकदम ठीक से रखा जाए तो नाप के रखा जाए।
नाप के देंगे। हम्म।
लेकिन किया क्या सकता है कि परिस्थितियों को ध्यान रखना आवश्यक है। सिचुएशन, यही मतलब इसका यही है कि सिचुएशन रख लीजिए, हत्या करना गुनाह है, हत्या में फांसी सजा दी जा सकती है, कहने का अभिप्राय है। लेकिन क्या हर परिस्थिति में हत्या करना अपराध है? क्या हर परिस्थिति में हत्या के जो है के अपराधी को जो है मृत्युदंड प्राप्त होगा? वही कहता सिचुएशन, सिचुएशन का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरत ज़रूरी है कि किस भावावेश में, किन परिस्थितियों में उसने अपराध किया है। ठीक है ना? जैसे मैंने कहा सिचुएशन क्या है, कोई आतंकवादी है और आप देख रहे हो कि आतंकवादी जा रहा है, ठीक है, तो आप दंड दोगे ही दोगे, उसके लिए तो आपको मृत्युदंड देना पड़ेगा।
हम्म।
लेकिन सामान्य व्यक्ति ने किसी आतंकवादी को मार दिया है और कोई सामान्य व्यक्ति किसी निरपराध को मार दे, तो दोनों में अंतर है कि नहीं अंतर है? कानून सामान्य व्यक्ति को दंड करने का मतलब कि जो सजा देने का प्रावधान नहीं है, सजा देने का प्रावधान नहीं होता, कानूनन सजा मिलनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
जिसको किया गया सजा वही दे सकता है, सब सजा नहीं दे सकते। लेकिन सामान्य व्यक्ति दो ढंग का अपराध, किसी हम आतंकवादी को, किसी महिला को बचाने के लिए किसी हम आतंकवादी को समाप्त कर दिए, एक सिचुएशन। दूसरा सिचुएशन ये होता है कि हम किसी का सामान चुराने के लिए उसकी हत्या कर दिए, कि मान लो कोई पैसे का बैग लेके जा रहा है और हम पैसा बैग छीनने के चक्कर में उसकी हत्या कर दिए, तो हत्या तो दोनों व्यक्ति दोनों सिचुएशन में है, ठीक है ना।
हम्म।
आतंकवादी को भी मारा है, यहाँ भी मारा, लेकिन दोनों के सिचुएशन में डिफरेंस है। तो वही कहता है कि आलोचना कि इसका ध्यान रखना आवश्यक है सिचुएशन का, कि दोनों परिस्थितियों में किस अनुपात में दिया जाए। यहाँ अनुपात घट गया क्योंकि उद्देश्य क्या था, उसकी अच्छा उद्देश्य था, हो सकता है उसको माफ भी किया जा सकता है, ठीक है ना।
हम्म।
क्लियर है ना कि न्यायाधीश न्यायालय का न्यायालय में यही होता है जो तथ्य रखा जाए, लेकिन तथ्यों के साथ साथ इसका तथ्य में क्या है, इसका ध्यान रखना आवश्यक है सिचुएशन का। ठीक है ना? फिर क्षमा करना क्या करता है, एक इसके सिद्धांत समर्थक कहते हैं कि भैया जो विरोधी हैं इसमें तो क्षमा की कोई गुंजाइश नहीं है प्रतिकार दंड में जो है, अपराधी में जो है।
जी।
कभी कभी ये तो सब में सिद्धांत में आता है कि अपराधी को जो है आप दंड दे दिया जो है तो सामाजिक में उसको तिरस्कार की भावना से देखा जाता है, उसके परिवार का जीना दुर्लभ हो जाता है जो है। ठीक है, तो इससे क्या होता है, जब समाज में उसका परिवार वो सरवाइव नहीं कर पाता तो जब वो छूट के आता है तो और बड़ा अपराधी बन जाता है। ये भी एक उदाहरण समाज में आता है जो सामान्यतः होता है।
हम्म।
किसी का इतिहास पढ़िए तो लगता है कि वो बहुत बड़ा अपराधी नहीं था, सामान्य से अपराधी था, लेकिन सिचुएशन बदला तो बहुत बड़ा अपराधी हो गया वह। ठीक है ना?
हम्म। हम्म।
तो कहता है कि यह भी जो है इसका भी सिचुएशन क्षमा जो है नहीं, इसमें जो क्षमा नहीं है यह भी गलत है। क्षमा के होना चाहिए कि व्यक्ति सिचुएशन देख के क्षमा का प्रकार होना चाहिए। अगर किसी ने पहली बार अचानक बिना अनजाने में कोई गलती कर दिया, अपराध कर दिया है, तो उस अपराध का उसे क्षमा प्राप्त होना चाहिए। ठीक है ना?
जी।
क्लियर हो रहा है?
जी, मैं बस यही सोच रहा हूँ कि सर वो जैसे अपना जो कर्म का सिद्धांत है, ये जो अपना लॉ ऑफ कर्म, तो ये इसमें भी तो यही मेरे ख्याल से रूल लागू हो रहा है ना, कि जिसने जो किया है उसको वो मिलेगा।
दूसरा, हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ, तो जितने दार्शनिक है ये तो कह रहे हैं, दार्शनिक जो हेगल है, अरस्तु अरस्तु तो इसीलिए कह रहा है ना कि न्याय की मांग क्या है? न्याय की मांग क्या है कि व्यक्ति को किए गए कर्मों का फल उसे मिलना चाहिए। हमने पहले कहा यदि किसी को पता है कि यदि आप अच्छे कार्य करते हैं तो आप अच्छे फल की आशा करते हैं कि हमें अच्छे कार्य का अच्छा फल पुरस्कार मिलना चाहिए।
हम्म।
आपको पुरस्कार मिलता है, भारत रत्न मिलता है, पद्म विभूषण मिलता है, तमाम रत्न मिलते हैं, तो आप ये क्यों आशा नहीं करते हो जब बुरा कार्य करो उसका फल नहीं मिलेगा?
हम्म हम्म।
बात सही समझ आ रही नहीं? वही कहता है कि ये कर्म का नहीं, नैतिकता ही है भाई।
हाँ तो सर।
यदि अच्छे बुरा कार्य वाले को दंडित नहीं किया तो सामाजिक व्यवस्था कैसे चलेगी? समाज की व्यवस्था तो है, समाज में बिना डर के काम नहीं होता है। डर तो बहुत आवश्यक है।
हम्म।
ठीक है, सामाजिक व्यवस्था चोरी क्यों नहीं होती? आदमी को डर भय रहता है कि भय है। ताला क्यों बंद करते? ताला इसलिए बंद करते किसी का मन न बहके। ताला तोड़ना बहुत आसान होता है, कोई दिक्कत नहीं है ताला तोड़ना, लेकिन फिर भी ताला बंद से कहते हैं कि सामान्य व्यक्ति जो होता है ऐसा उसका मन बहक जाए तो एक अवरोध रोकने के लिए ताला लगाते हैं ना, कोई देखे तो कहे ताला बंद है।
हम्म।
वैसे ये मालूम समाज में नियम होता है, उसे लगे कि अरे यह कार्य करेंगे तो इसके लिए मुझे दंड मिल जाएगा जो है।
हम्म।
ठीक है, एग्जाम में बच्चा बैठता है, उसे मालूम है कि अगर चिट नकल करेंगे तो हमें रजिस्ट्रेशन मेरा हो जाएगा, तभी वो नकल लेकर नहीं बैठने की हिम्मत करता है। अगर उसे मालूम हो कि कुछ नहीं होगा तो हर बच्चा यही चाहेगा यार पढ़ तो नहीं पाए, ऐसा करते हैं आज हम चलते हैं नकल करते हैं बढ़िया से लिख लेंगे, कल गलती नहीं करेंगे जो है।
हम्म।
मन में आ सकता है।
जबकि वो प्रोफेशनल नहीं है वह, कोई प्रोफेशनल क्राइम नहीं, अपराध तो अपराध ही होता है ना, मैं थोड़ी क्या अपराध मतलब कि शारीरिक अपराध ही होता है, मानसिक अपराध भी तो होता है, मानसिक कष्ट कष्ट देना भी तो अपराध की श्रेणी में ही आता है।
हम्म।
ठीक है भाई, किसी को आप देश निकाला कर देते हैं तो अपराध तो कई प्रकार के होते हैं ना, आप एकांतवास कर दिए, काला कानून दे दीजिए, तो ये भी तो अपराध की श्रेणी में सजा ही तो होती है प्रकार से जो है।
हम्म।
तो वही है कि लेकिन नियम जब होता है तो उसे भय भय क्या होता है छात्र छात्र को यह भय प्राप्त है कि अगर हम इसको खोलेंगे, नकल करेंगे तो हम रिस्ट्रिकेट मेरा हो जाएगा, यह मेरे लिए ठीक नहीं है, तो भय प्राप्त होता है। तो भय इसलिए भय ज़रूरत है कि सामाजिक नियम और राज्य के नियम का पालन करना है तो समाज में भय व्याप्त होना ही चाहिए। एक नियम कानून होगा, उसे सबको पता होना चाहिए कि अगर हम इसका अपराध करेंगे, इस या कानून का उल्लंघन करेंगे तो हमें दंड मिलेगी मिलेगा, ठीक है ना। इसीलिए कहते हैं ना, कई जो कानून रेयरेस्ट रेयर केस में आया या ऐसा केस इस पे तत्काल सुनवाई होनी चाहिए, तमाम अब नियम आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं,
हम्म।
ठीक है।
जी।
हालाँकि मृत्युदंड कहीं कहीं समाप्त भी हो गया है, हर जगह नहीं रह गया है, बल्कि भारत में तब भी मृत्युदंड है जो है,
हम्म।
ठीक है ना। अरे बता रहा सत्तर देशों में मृत्युदंड खत्म हो गया, जैसे इंग्लैंड में मृत्युदंड नहीं है, इसराइल में, स्विट्जरलैंड में नहीं है, मैक्सिको में नहीं है, नेपाल में नहीं है, नीदरलैंड में नहीं है, नॉर्वे में नहीं है, पुर्तगाल में नहीं है, ऑस्ट्रेलिया में नहीं है, रूस में नहीं है, ठीक है ना।
अच्छा।
यहाँ जो है मृत्युदंड नहीं है। कुछ देश ऐसे भी हैं जहाँ इसकी मांग चल रही है कि मृत्युदंड समाप्त कर दिया जाए, ठीक है। भारत में भी मांग चलती है कभी कभी जो है, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भी उन्नीस सौ उनचास में उठाई गई थी, मगर सरदार पटेल थे, उन्होंने इसको मांग ठुकरा दिया क्योंकि भारत की परिस्थितियां दूसरी हैं। यहाँ भारत क्या है, आतंकवाद से जूझ रहा है, हमारे यहाँ के समय अनुकूल नहीं है कि मृत्युदंड न दिया जाए, नहीं यहाँ की संख्या इतनी ज्यादा अपराधी है, अगर इसको बंद कर दिया जाए तो कंट्रोल करना मुश्किल, आतंकवाद पे जो है कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा जो है, ठीक ना।
हम्म।
उन्नीस सौ बासठ में भी जो है संसद में यहाँ एक मांग प्रस्तुत की गई थी जो है, तब सरकार ने कमीशन बना दिया था, ठीक है, जिसने उसने कमीशन ने सीधे यहाँ की परिस्थितियों के आधार पर कहा कि मृत्युदंड जो है टालना उचित नहीं है। हालाँकि उसने एक चीज कह दिया था कि अट्ठारह वर्ष से कम आयु के बच्चों को जो है मृत्युदंड न दिया जाए। इसीलिए देखो लोग केस लगाते हैं, जब कोई फंसता तो कहते हैं कि हमारा बच्चा नाबालिग है, तमाम केस में अभी आया नहीं है नाबालिग है, क्योंकि यहाँ एक कमीशन ने लागू कर दिया था कि अठारह वर्ष से जो बच्चे नीचे हैं उनको मृत्युदंड न दिया जाए जो है, ठीक है ना।
हम्म। हम्म,
लेकिन जैसे उसमें एक और रियायत थी, महिलाओं को भी मृत्युदंड से छूट देने प्रयास किया गया जो है, लेकिन विशेष परिस्थितियों में सामान्य रूप में यह रियायत नहीं प्राप्त है, ठीक है ना।
जी। जी।
क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा?
जी सर।
देखो, इसका विरोध इसलिए होता है, लोग कहते हैं मृत्युदंड जो है आदिम भावनाओं का सूचक है कि मतलब लगता है कि आज हमारा समाज इतना विकसित हो गया, समाज में नैतिक नियम है और नैतिकता की मांग ये करता है कि सब समाज में किसी को मारना उचित नहीं है। ठीक है ना? गांधी जी भी अहिंसा के पुजारी हो गए थे। गांधी का भी स्टेटमेंट था जो है, किसी को मृत्युदंड नहीं मिलना चाहिए, माफ कर देना चाहिए जो है। ठीक ना? एक उनका सबसे बड़ा स्टेटमेंट था जो है, मैं एक आदमी द्वारा किसी की हत्या किए जाने और सरकार द्वारा किसी को फांसी पर लटकाए जाने में कोई भेद नहीं मानता।
हम्म।
देखा लोग क्या कर रहे हैं, उनका स्टेटमेंट सोचो क्या स्टेटमेंट है।
अच्छा। हम्म।
उनका दृष्टिकोण अपना था कि एक आदमी ने किसी की हत्या कर दिया हो और सरकार ने किसी को फांसी पर लटका दिया हो, वो दोनों को अभेद मानते हैं, दोनों में भेद ही नहीं मानते हैं।
हम्म।
ठीक है ना? क्या ये, लेकिन यह व्यवहारिक रूप से सही है, व्यवहारिक रूप से सही तो है नहीं है।
जी।
न्यायालय का कार्य है दंड करना। कुछ लोग आलोचना लगाते हैं कि न्यायालय जो है पूर्वाग्रसित होकर जो है दंड देता है, लेकिन यह भी सही नहीं है, क्योंकि न्यायालय में तो जब बहस होती है वहाँ दोनों पक्ष पक्ष और विपक्ष दोनों लोग खड़े होते हैं। पक्ष वाला भी बात करता है, वहाँ तो तर्कों के आधार पर, जो तर्क प्रस्तुत तथ्यों के आधार पर ही निर्णय होता है, वहाँ बिना तथ्य के तो निर्णय होता नहीं है। ग्राम पंचायत में तो एक बार सुनवाई में संभावना बनती भी है कि बिना तथ्य के जजमेंट हो जाए, लेकिन न्यायालय में तो संभव ही नहीं है। अब मृत्युदंड तो न्यायालय को ही देने का अधिकार है जो है, ठीक ना।
हम्म। हम्म।
दूसरा चीज इसके समर्थक कहते हैं जो इसके विरोधी हैं कि नहीं होना चाहिए कि व्यक्ति कोई जेल, जो मृत्युदंड नहीं सामान्य में है कि जेल से छूट के आता है तो बहुत बड़ा अपराधी बन जाता है, तो लेकिन इसके लिए क्या दंड ही नहीं किया जाए जो है, तो दंड तो देना ही पड़ेगा जो है। आगे क्या होगा ये तो अलग का, लेकिन ये भी तो समस्या है, अगर उसको छोड़े रहेंगे तो और भी अपराध करता रहेगा। इस आधार पर उसको दंड से नहीं रोका जा सकता, बचाया जा सकता है कि नहीं अगर ये छूट के आएगा तो बहुत खूंखार हो जाएगा, छूट के आएगा बहुत खूंखार हो जाएगा, ये तो एक सामान्य धारणा है।
हम्म।
लेकिन दूसरा पक्ष, एक पक्ष ये भी तो है कि समाज जितने समय रहेगा उतने समय आओ आतंक फैलाया रहेगा,
हम्म।
ठीक है ना। तो दंड तो देखो यार देना ही पड़ता है, अपराध के आधार पर दंड दिए जाता है, बस इतने ही है सामान्य से। भाई यहाँ देखिए हर व्यक्ति अपनी लॉजिक है। सामान्य जो नीति शास्त्र कहता है कि दंड तो प्राप्त होना ही चाहिए। सिचुएशन की इंपॉर्टेंट है कि आप सिचुएशन का ध्यान रख लीजिए, किन परिस्थितियों में, किन भावावेश में, ठीक है, किस मनोवृत्ति में उसने अपराध किया हुआ है, इस पे विचार किया जा सकता है, ठीक है।
हम्म।
लेकिन दंड को पूर्णतः समाप्त कर देना या व्यक्ति के सुधार की तरह की जो है व्यक्ति में सुधार के लिए क्षमा कर देना, यह समाज सुधारने का विकल्प नहीं है। समाज का भी एक ध्येय होता है, रामराज की कल्पना है, एक आदर्श होता है। आदर्श होता है कि पूर्णता की प्राप्ति होती है, तो पूर्णता की प्राप्ति तो पूरी तरह नहीं प्राप्त किया सकता है। राम राज्य में भी पूरी तरह जहां भगवान का माना गया शासन, वहां भी सब पूर्णतः सब सही नहीं था। राम राज्य में भी लोगों की समस्या थी, नहीं किसी को धोखे की समस्या हो गई थी, समानता समानता दिखाई देने लगा जो है।
हम्म। <laughs>
ठीक है ना? लेकिन होता क्या, आदर्श तो प्राप्त करने के लिए होते हैं, आदर्श ऊंचाई होती है कि हमें वहाँ तक पहुँचने का लक्ष्य ही होता जो है, पूर्ण रूप से तो प्राप्त कभी किया ही नहीं जा सकता है। ठीक है ना? इसलिए सभ्य समाज के लिए, राज्य के लिए, सामाजिक विकास के लिए, समाज में नैतिकता कायम रखने के लिए दंड का प्रावधान अनिवार्य है, अकॉर्डिंग जो नैतिकता कहती है।
हम्म।
ठीक है ना?
हम्म।
बस ये कि संकल्प स्वातंत्र इंपॉर्टेंट नैतिक साथ कहती है कि संकल्प स्वातंत्र सबसे इंपॉर्टेंट है। संकल्प स्वातंत्र व्यक्ति कोई भी कार्य स्वतंत्रता पूर्वक कोई कार्य किया हो, उसके प्रति उसके जो है दंड मिलना ही चाहिए, उसका पुरस्कार प्राप्त होना चाहिए। अब यह पुरस्कार उचित है या अनुचित है, जिसपे भी नैतिक निर्णय का विचार में आने योग्य है, जो कर्म व्यक्ति का, सीधा सीधा यही है कि वह कर्म जो नैतिक निर्णय दिया सकता है जिस कर्म पे, वह कर्म उचित है या अनुचित है, उस अनुपात में उसको दंड मिलना चाहिए। ठीक है ना?
जी।
क्लियर हो गया?
हम्म।
और कोई कंफ्यूजन हो तो पूछ लीजिए।
नहीं सर, बस ये मेरे पास जो ये इसका नाम लिखे हुए हैं सर, वो मैं आपको एक बार बताना चाह रहा था।
हम्म।
पहली वाली का नाम है प्रिवेंटिव थ्योरी, और दूसरी वाली का रिफॉर्मेटिव थ्योरी, और तीसरी वाली का रेट्रीब्यूटिव थ्योरी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है।
रेट्रीब्यूटिव, यही तीन थ्योरी का नाम लिखा हुआ है मेरे पास।
ठीक है ठीक ये जो भी है, अब क्वेश्चन है, इस पे भी क्वेश्चन बनते हैं, इस पे क्वेश्चन जो है,
ठीक है।
और इस पे क्योंकि ये जनरल में भी क्वेश्चन, इस पे क्वेश्चन देखो कहीं भी आप सिविल में भी परीक्षा दीजिए तो वहां भी क्वेश्चन खूब बनते हैं, इसलिए कि इस पे जनरल व्यू पूछा सकता, सामने का दृष्टिकोण क्या है।
हम्म।
कुछ सिद्धांत ऐसे होते हैं जहां आप इधर उधर नहीं आ सकते हो, ये सब ऐसे सिद्धांत हैं जहां आपका दृष्टिकोण सीधे सीधे परिलक्षित आप कर सकते हैं, अपने दृष्टिकोण को बता सकते हैं जो है कि क्या होना चाहिए।
हम्म।
ठीक है ना?
हम्म।
तो क्वेश्चन इस पे बनते हैं, क्वेश्चन पे। ठीक है, लेकिन कंसेप्ट क्लियर हो फिर तो आप लिख ही लोगे यार,
ठीक है। हाँ, समझ में आ गया सर।
समझ में आ गया ना?
जी।
ठीक है, बाकी अब आपको जो है नेक्स्ट क्लास में लोकतंत्र पढ़ा देंगे, समाजवाद जो भी देखते हैं जो है आपका सोशल वाला पोर्शन, ठीक ना?
हाँ। हाँ सर। जी सर।